पहली तस्वीर नाम शुभा तिवारी उम्र 45 साथ दूसरी तस्वीर नाम खुश्पु तिवारी उम्र 25 साथ इनके घर में फोन की घंटी बज रही थी लेकिन अंदर से कोई भी जवाब नहीं दे रहा था आखिर कार ठक हार कर घर से दूर रह रहे बेटे ने पडोसी से कहा कि घर जाकर किसी से बात करा दे इतना सुनते ही पडोसी फोरण शुभा के घर पहुचा और देखा तो घर अंदर से बन था लेकिन तब ही उसकी नजर जमीन पर पड़ी जिसे देख उस पडोसी के हाथ पाम फुल गए बधवास पडोसी चंद सेकेंड में चीखने चिलाने लगा जिससे वहाँ पर भीड जुट गए दरसन शोभा के घर के अंदर से बाहर के और खून की नदिया बह रही थी खून देखते ही लोगों ने फॉरन पुलिस को सूचना दी स्क्रीन पर दिख रही तस्वीरों में दो महिलाएं नजर आ रही होंगी रिष्टे में ये दोनों मा बेटी थी लेकिन बंद कमरे में इनके साथ कुछ ऐसा हुआ जैसे सुन आपकी रूख काप जाएगी दरसल शोभा अपनी शादी शुदा बेटी के साथ बिहार के बगहा में रहा करती थी शोभा का एक बेटा था जो घर से दूर रहा करता था इसी बीच शोभा के बेटे ने जब घर पर अपनी मा को फोन किया तो महां से कोई भी रिस्पॉंस नहीं आया वहीं बेटा एक नहीं, दो नहीं बल्कि अंगीनत बार अपनी मा को फोन करते रहा लेकिन वो एक फोन का जवाब नहीं दे सकी फिर तो लड़के ने मा के पडोसी से फोन पर बात की और मामले का खुलासा हो गया दो दो मड़र के मामला समने आ रहा है संभावित लग रहा है अभी पहचान नहीं हो पाई है लेकिन लोगों के तोरह जो बताया गया उसके साधार पि और देखके ही लग रहा है कि दो मड़र की संभावना है याँ पिलार पुलीस इस केस की जाच कर रही है इस डबल मडर केस में पुलीस ने कई CCTV फुटेज खंगाले है वहीं देड़ दरजन लोगों से पूस्ताज भी की है जिसमें जमीन विवाद को लेकर भी हत्या करने का आशंका जता चुकी है इसके साथ ही बता दे कि मृतका के भाई के दिये आवेदन के आधार पर पुलीस ने शहर के तीन नामचीन व्यक्तियों को नामज़त अभियुक्त बनाया है जिसमें जनसुराज नेताच चुन्नू पांडे वकील कृष्र मोहन पाठक समित व्यवसाई रवी कुमार पर हत्या कर्श्रव जलाने का आरोप लगा है फिलहार पुलीस जाच में जुटी हुई है ये भी आशंका जताया जा रहा है कि हत्या करने के बाद हत्यारे नेश्रव पर एजिट डालकर जलाने का प्रयास किया था ब्यूरो रिपोर्ट क्राइम तर्ट झालकर ब्यूरो रिपोर्ट क्राइम तर्ट